हलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल यूट्यूबर जीतू और मैं जीतू विश्यो कर्मा आपका अपने चैनल पर तह दिल से स्वागत करना चाहता हूँ और करता भी हूँ तो आज का हमारा टॉपिक है परागण क्या है और उसके कितने प्रकार होते हैं बस थोड़ा थोड़ा हम जानेंगे बेसिक बेसिक टॉपिक ज्यादा हम डीप के नहीं जाएंगे और कि आपको इस लाइन दिख रही है सब्सक्राइब फ्री सॉरी वीडियो प्रमोरेशन की ब यह सुख आखे पॉलिनेशन होता क्या है तो चल्ये इस्टार्ड करते हैं तो सिधा जंप करके आ गये हम एके टोलिनेशन कलकी परागणर फोलिनेशन इसको हिन्दी हम बोलते हैं क्या होता है परागण? पुस्प पुस्प तक ट्रांसपर हो जाते हैं तो उसे हम पुलिनेशन या परागर कहते हैं दाइग्राम के माध्यम से समझेए आपको बहुत ज्यादा समझ में आएगा और अच्छा समझ में आएगा यह कोई फूल है गुड़हल का फूल है मैंने यहां पर गुड़हल का फूल लिया है डाइग्राम में तो यहां पर आपको एक डंठल दिख रहा है लंबा लंबा इसको हम बोलते हैं इस्टिग्मा यह बताना ज़रूरी है कुछ लोगों को सायथ नहीं पता होगा अच्छी सबसे लंबा होता है इसको वर्ति-काग्र या स्टिग्मा बोल लेते हैं लेकिन जो यह छोचे-छोचे इन इन प्ट्रक्चर इनको हम एंथर बोलते हैं को के और आ और पैंतर ही हमारा पॉलन ग्रीन 큰 रहते हैं जब किसी एक पुस्प के पराग कोश से, जब पराग कोश आपको कहना है तो कहिए, नहीं तो सीधा हम कहेंगे, जब एक पुस्प के पराग करों का ट्रांसफर, उसी पुस्प के वर्तिकाग या उसी जाती के, उसी जाती के दूसरे पुस्प के वर्तिकाग तक पराग करों का ट्रांसफर होता है, तो इसे हम परागन कहते हैं सिंपल समझ में आ गया होगा मेरे इसाब से जिनको नहीं समझ में आया है मैं एक बार और बता देता हूं यह आपका पराद पोस हो गया तो जब किसी एक पुस्प के पराग कोस से ठीक है ना पराग करों का ट्रांसफर उसी पुस्प के वर्ठीका अगर तक या उसी जातिके किसी दूसरे पुस्प के वर्ठीका अगर तक पराग करों का ट्रांसफर होता है तो उसे हम पॉलीनेशन बोल देते हैं जरूर बोलेंगे यह परिवासा एकदम फिट बैठेगी इस परिवासा को कोई गलत नहीं बोल सकता और बड़िया छोटी सी है और आपको समझ में भी आ गई होगी तो यह तो होगी पॉलीनेशन की बात अब चलिए हम बात करते हैं कि पॉलीनेशन के प्रकार कितने होते हैं तो पॉलीनेशन दो प्रकार का होता है मेली कौन कौन सा आईए उसके बारे में भी हम बात करते हैं एक होता है self-pollination ओके और दूसरा होता है cross-pollination swap-paragran, par-paragran self मतलब सा, cross मतलब cross मतलब यह होता है लेकिन mainly cross को ऐसे से, ऐसे symbol से decide करते हैं लेकिन यहाँ पर-paragran बोल सकते हैं तो नाम से ही समझ में आ रहा है पर यानि दूसरे तक पहुंचना है हमको और swap मतलब swap में ही निर्धारित हो जाना है हमको तो अब हम आपको बताने वाले हैं कि पर-paragran और swap-paragran इसे कहते हैं तो चलिए self-pollination से start करते हैं self-pollination की definition है वो एकदम pollination की definition से match खाती है मतलब कि आप 100% sure होके आप उस पे अपनी परिवासा चिपका सकते हैं कि जब एक पुस्प के पर-paragran उसी पुस्प के वर्तिकागर को या उसी पौधे के उसी पौधे के दूसरे पुस्प के वर्तिकागर तक परागित होते हैं या वर्तिकागर तक पहुचते हैं वर्तिकागर तक जो पहुचने की क्रिया होती है ना पौलियन ग्रेन की उसे ही हम परागित बोल देते हैं ठीक है ना तो जब एक पुस्प के पराग करण उसी पुस्प के वर्तिकागर तक पहुचते हैं या परागित होते हैं तुसे हम 100 परागर बोलते हैं सिंप्ली जब एक पुस्प के यहां से कोई पॉलन ग्रेन है यहां यहां ठीक है ना यह यह जब एक पुस्प के पराग कड़ों का यह पॉलन ग्रेन्स यहां से जाएंगे हवा जल और अक्षी और आपके कीट पतंग के द्वारा यह ट्रांसवर हो जाता है ठीक है ना तो पुस्प के वर्तिकाग्र या उसी जादी के किसी दूसरे पुस्प के वर्तिकाग्र तक पहुचते हैं या इस्थाना अंतरित होते हैं या परागित होते हैं तो उसे हम स्वाप परागण बोलते हैं अब आपको यह वाद समझ में आ गई होगी अब हम बात करते हैं अपने दूसरा प्रकार जो हमारा है परपढ़ागर परपढ़ागर से क्या समझ में आ रहा है पर याननी दूसरा यानि दूसरे तक हमको पुंचना है तो परपरआगर में क्या होगा जब एक पुस्प के पराग कड़ों का ट्रांसफर उसी जाती के किसी दूसरे पौधे तक परागित होते हैं या इस्तानामतरित होते हैं तो उसे हम पर परागर बोलते हैं इसमें क्या होता है इस प्रोसेस में सिंपली यह होता है कि मान लीजिए हमाने पास दो गुड़हल के फूल हैं नमबर एक नमबर दो ठीक है ना तो पर परागर में हमाना सिंपल फॉर्मूला यही बैटेगा कि यह जो इस पुस्प का पराग कड़ है पॉलन ग्रेन है तो जो फ्लावर के पॉधे हैं वो सेम होने चाहिए मतलब अगर गुड़हल का फूल है तो गुड़हल का दूसरा पूधा भी होना चाहिए अगर गेंदे का फूल है तो दूसरा पूधा भी गेंदे का फूल होना चाहिए दूसरा पूधा भी गेंदे का होना चाहिए कहते हैं होके समझ में आ गया आपको बिल्फिल सही है यहां पर सौरी फोड़ा सा गड़बर हो गया मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूं यह आप समझ लीजिए इस्टिग्मा जो होता है अपना दो टाइप का होता है एक तो यह लंबवत हांड जैसी होती है अलब की ऒेलांड ऐक का इस्,ट्रक्चर होता है एक गड geschंशओ जो आपने गुडार के फूल में देखा तो इसको हम कैपिटेट बोलते हैं, गुडार के फूल वाले को जो हुड़वाले ओपर इसक्की तोपी रांड रांड होगी तो वीडियो प्लीज लाइक कर दीजेगा और क्या कहूँ और मैं अपने शब्दो कैसे बखान करूँ चलिए थैंक यू वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्नवाग आपका